फिफ्टींथ अगस्त को पी एम नरेंद्र मोदी जी ने घोषणा की कि तीन कोरोना वैक्सीन बनाने का काम अलग अलग चरणों में है। जब से ये कोविड का सिचुएशन स्टार्ट हुआ तब से देश भर में वैक्सीन बनाने में डॉक्टर्स लग गए हैं। कौन कौन सी है ये तीन वैक्सीन, देश में कहां तक पहुंचा है वैक्सीन बनाने का काम, इंडियन गवर्नमेंट इसमें क्या कर रही है और दो सौ पच्चीस रुपए वाली वैक्सीन किसको मिलेगी, आज पूरी बात जानेंगे हम अपने इस वीडियो के जरिए। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो। वैक्सीन बनाने में सबसे ज़्यादा उम्मीद और सबसे ज़्यादा चल रही है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन। भारत में इसका उत्पादन होगा Serum Institute of India Pune में। और एक बड़ी बात यह है कि वैक्सीन का थर्ड स्टेप का ट्रायल लास्ट वीक ही स्टार्ट हो चुका है। ये एक बहुत बड़ी बात है। एस आई आई को उम्मीद है कि तब तक उसे एथिक्स कमेटी और दूसरी क्लियरेंस मिल जाएगी। एक और ज़रूरी बात, साढ़े तीन से चार महीने बाद इसका टेस्ट रिपोर्ट मिलते ही इस वैक्सीन का उत्पादन एस आई आई में शुरू हो जाएगा। टोटली सेवनटीन प्लेसेस में ग्यारह हज़ार लोग पार्टिसिपेट कर पाएंगे इस वैक्सीन के ट्रायल में और इसमें शामिल है मुंबई, दिल्ली, पुणे, जोधपुर, चंडीगढ़, चेन्नई, विशाखापट्टनम, गोरखपुर, वर्धा जैसे शहर। यानी इंडिया में दिसंबर तक बनने लगेगी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन। एक और बात, S I I international vaccine alliance Gavi, Bill और मेलिंडा के बीच समझौता हुआ है कि एस आई आई गावी को दस करोड़ वैक्सीन बना के देगी और उसकी कीमत होगी दो सौ पच्चीस रुपये। गावी ये वैक्सीन पूरे देशों में कम और मध्य आय वाले देशों को भेजेगी, यानी टोटली फाइव करोड़ पीपल को बेनिफिट होगा इस वैक्सीन से, क्योंकि एक व्यक्ति को वैक्सीन की दो डोजेस दे दी लेनी होगी। ये जानना जरूरी है क्योंकि न्यूज़पेपर में और अखबार में पता चला है कि इंडिया में सबको दो सौ पच्चीस रुपये में कोरोना की वैक्सीन मिलेगी। सिर्फ five crore vaccine S I I बना रहा है जो गावी को देगा और गावी उसे सत्तर देशों में बांटेगी। इंडियन गवर्नमेंट ने इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया पुणे को वैक्सीन बनाने का कोई ऑर्डर नहीं दिया है, क्योंकि गवर्नमेंट के पास बहुत ऑप्शन है। सारे चीज़ों को देखने के बाद गवर्नमेंट अपना फैसला लेगी। एस आई आई का कहना है वो इंडियन गवर्नमेंट के लिए अलग से वैक्सीन का प्राइस तय करेगी, जो कि पिछली बताई गई कीमत यानी एक हज़ार से कम होगी। एस आई आई अब मंथ में वैक्सीन की बीस करोड़ डोजेस बना सकेगी। सेकेंड नंबर पे जायडस कैडिला की वैक्सीन, जिसे जुलाई में अनुमति मिली, जिसका फेज़ वन पूरा हो चुका है। फेज़ वन में इसे सेफ एंड सिक्योर माना गया है।
अब होगा फेज़ टू, जिसमें देखा जाएगा कि इम्यून सिस्टम को कहाँ तक बढ़ा पाती है। एक हज़ार वॉलंटियर पे इसका ट्रायल होगा और होप कि फैब या मार्च दो हज़ार इक्कीस तक रेडी हो जाएगी। जायडस कैडिला इसे department of biotech Indian government के नेशनल बायोफार्मा के मिशन के सहयोग से बना रही है। भारत बायोटेक और आई सी एम आर की कोवैक्सीन पहला ट्रायल चल रहा है। इस वैक्सीन का बारह प्लेसेस यानी बारह जगह पे तीन सौ पचहत्तर वॉलंटियर पार्टिसिपेट कर रहे हैं। अभी तक पता चला है कि ये वैक्सीन सेफ है। इसकी डोज दी जा रही है और जल्द ही ब्लड सैंपल लिए जाएंगे। ये देखने के लिए इम्यून सिस्टम को कहाँ तक बढ़ाता है। उम्मीद की जा रही है कि इस महीने की आखिरी तक इसका फेज़ वन पूरा होगा और सितंबर में फेज़ टू स्टार्ट हो जाएगा। कोरोना वैक्सीन के आज सरकार के बड़े अधिकारियों और वैक्सीन बनाने में जुटी फार्मा कंपनी की बैठक हुई। सरकार ने वैक्सीन बनाने के हो रहे प्रगति के बारे में जानकारी ली और जानना चाहा कि उनकी सरकार से क्या उम्मीदें हैं। सरकार का कहना है क्योंकि वैक्सीन बहुत कम समय में बन रही है, कई जगह फेज़ वन, फेज़ टू और फेज़ टू, फेज़ थ्री के ट्रायल एक साथ हो रहे हैं, इसलिए सरकार का सबसे ज़्यादा ध्यान इस बात पे है कि वैक्सीन सुरक्षित और कारगर हो।
होप कि आप लोग को मेरा वीडियो पसंद आया होगा और बहुत सी जानकारी मिली होगी इस वीडियो के ज़रिए। ऐसे ही मेरे वीडियो को देखते रहिए और लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करते रहिए। Thank you so much for watching my video. अब मैं आपसे मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and take care.